हेलो दोस्तों, जय श्री महाकाल। मैं Sarthak Shukla आप सभी का स्वागत करता हूं YouTube channel Study With shipratire पर। फ्रेंड्स, आज हमारे मैथ्स का टॉपिक है LCM & HCF। ठीक है दोस्तों, हाँ बिल्कुल, आज हमारे टॉपिक है HCF and LCM। Friends, HCF और LCM की क्लास में ऑलरेडी आप लोगों के लिए एक बना चुका हूं, जिसमें मैंने आप लोगों को सिखाया है कि HCF और LCM कितने आसान तरीके से हम लोग निकाल सकते हैं। हमें अगर HCF LCM निकालने को दिया जाए तो पहले क्या निकालना होता है जिससे हम आसान तरीके से उस क्वेश्चन को कर सकें। और कई प्रकार के ऐसे क्वेश्चन जो बच्चे सोचते हैं कि LCM और HCF ही तो है, तो इसको अपन प्रैक्टिस क्यों करें। तो फ्रेंड्स, वो वाले क्वेश्चन अगर आपने नहीं किए हैं तो आप वो वाली क्लास पहले देख लेना, उसके बाद ये वाली क्लास कीजिएगा। और आपको क्लास तक पहुंचने के लिए कुछ नहीं करना है, वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी हुई है, बस उस लिंक पे क्लिक कर देना, आप लोग वो वाली क्लास पर पहुंच जाओगे। आज हम डायरेक्ट क्वेश्चन करने वाले हैं HCF और LCM के कि कैसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं एग्जाम में, है ना। तो हम लोग अब शुरू करते हैं बिना समय गंवाए मैथ्स की क्लास HCF and LCM, महत्तम समावर्तक एवं लघुत्तम समावर्तक। फ्रेंड्स, सबसे पहले तो जिन बच्चों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, और जिसको भी वीडियो पसंद आए आखिरी में तो फ्रेंड्स वीडियो लाइक जरूर कीजिएगा, क्योंकि कंटेंट और क्वेश्चंस धमाकेदार होते हैं। चलिए दोस्तों, तो अब आपके सामने ये क्वेश्चन है कि 2 की पावर 3, 3 की पावर 2, 5 की पावर 4 और इंटू 7 एवं 2 की पावर 2, 3 की पावर 2, 5 और 11 को इंटू किया जाए तो महत्तम समावर्तक क्या होगा। महत्तम समावर्तक मतलब HCF है ना फ्रेंड्स। HCF को क्या बोला जाता है? हाँ, महत्तम समावर्तक। तो आपको ये बताना है कि ये दो नंबर हैं, अब इसको पूरे को सॉल्व करना पड़ेगा और इस पूरे को सॉल्व करना पड़ेगा, इस पूरे को सॉल्व करना पड़ेगा और इस पूरे को सॉल्व करना पड़ेगा और बताना पड़ेगा आपको कि इनका HCF क्या होगा। अब हम क्यों करें इतना बड़ा सॉल्व, हम क्यों करें कि 2 की पावर 3 निकालें, फिर 3 की पावर 2 निकालें, फिर 5 की पावर 4 निकालें और फिर 7 तो उसकी पावर तो बनी है, फिर इन सबको इंटू करें और फिर वो वैल्यू आएगी। इतना लंबा क्यों जा रहे हो, इतना लंबा जाने की जरूरत नहीं है, ठीक है। इस चीज का ध्यान रखना। इस क्वेश्चंस में आपको कुछ नहीं है, घुमा दिया जाता है। 10 सेकंड का क्वेश्चन होता है और आपको 2 मिनट 2.5 मिनट लगवा देता है। कुछ नहीं करना है, ध्यान से देखो। दोनों में कॉमन क्या है? दोनों में कॉमन है भैया 2 है, 2 कॉमन है ना, ठीक है, 2 कॉमन है, ठीक है, बीच में इंटू है तो इंटू ले लो। फिर क्या कॉमन है, फिर क्या कॉमन है, फिर 3 कॉमन है तो 3 ले लो। फिर क्या कॉमन है, फिर 5 कॉमन है दोनों में, ठीक है, 5 ले लिया। अब इस ना तो 7 कॉमन है ना 11 कॉमन है, दोनों में 2 3 और 5 आ रहे हैं, ठीक है। ये दोनों कहाँ से उठाए फ्रेंड्स मैंने, एक तो ये वाला और एक ये वाले में से, ठीक है ना। इन दोनों में दो क्या कॉमन था, 2 3 और 5, ठीक है दोस्तों, बात समझ में आ रही है। हाँ, तो अब अपन आगे देखते हैं, अभी खत्म नहीं हुआ है, इंटू करके छोड़ मत देना, ठीक है, रुको। दोनों में टू की पावर एक में थी थ्री और एक में है टू की पावर टू, यानी छोटी वाली संख्या आपको उठानी है, यानी कि टू की पावर टू जो छोटी वाली है, जो छोटी वाली है वो उठानी है आपको। एक मिनट फ्रेंड्स, आपको छोटी वाली है ना, यानी टू की पावर टू है ना, हाँ टू की पावर क्या लेनी है, टू लेनी है। अब थ्री की पावर सबसे छोटी क्या है, दोनों में टू ही है, तो बात ही खत्म, हमको इससे ज्यादा सोचना ही नहीं है, है ना। हाँ टू की पावर टू हो जाएगी, हमको इससे ज्यादा सोचना ही नहीं है, ठीक है। हाँ ये टू की पावर टू हो जाएगी, ये भी टू हो गई। और अब फाइव की पावर क्या होगी, फाइव की पावर यहाँ पर छोटी है वन, ठीक है, यानी कि वन। अब आपको कुछ नहीं करना है, इसको सॉल्व करना है। तो टू टू जा हो जाएगा फोर, है ना, इंटू में थ्री थ्री जा क्या हो जाएगा नाइन, और इंटू में फाइव की पावर वन है, मतलब इंटू फाइव। जब आप इसको सॉल्व करोगे तो आपके सामने चार ऑप्शन भी दिए हुए हैं। तो फोर नाइन जा थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स फाइव जा कितना होता है दोस्तों वन एट्टी, कितना होता है वन एट्टी आपका आंसर हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर ए। ठीक है दोस्तों, हाँ बिल्कुल मैंने आपके सामने ऑप्शन भी रखा है ताकि कभी आप भी कभी प्रैक्टिस करें तो आपके सामने क्वेश्चन बना रहे, ठीक है, हाँ ऑप्शन के साथ में, ठीक है दोस्तों, हाँ बिल्कुल। और उम्मीद करता हूँ कि आपको चीजें सारी समझ में आ रही होंगी कि कैसे होंगी, ठीक है, बिल्कुल ये चीज समझ में आ गई फ्रेंड्स। क्या करना था, दोनों नंबर में से कॉमन लेने थे, उनकी पावर में सबसे छोटी वाली जो होगी वो लिख देनी थी और बस इंटू करके आपको सॉल्व कर देना था, आपके सामने आंसर आ जाता है। तो ये 180 क्या है, 180 एच सी एफ आया है आपका, इस चीज का ध्यान रखिएगा, है ना, एच सी एफ आया है, ठीक है, हाँ ठीक है ना। चलिए शुरू करते हैं फिर अगला सवाल। अगला सवाल है दोस्तों आपके सामने कि भैया चौदह और सोलह के लघुत्तम समावर्तक और महत्तम समावर्तक का गुणनफल बताइए, इनटू बताइए क्या होगा, है ना। 14 और 16 दो नंबर दिए हैं, ये मैंने पहले वाली क्लास में बताया, मैं बार बार एक ही चीज बोल रहा हूं, जिसने भी पहले वाली क्लास नहीं देखी जरूर देखना, आप लोगों को ये क्वेश्चन बहुत ईजी लगने लगेंगे दोस्तों, ठीक है जी। तो बताइए दोस्तों कि 14 और 16 का एलसीएम और एचसीएफ को इनटू करें तो आंसर क्या आएगा। अब जिन बच्चों ने देखा ही नहीं कल की क्लास या पहले की क्लास जो एचसीएफ एलसीएम की थी, तो इसमें उनको थोड़ा टाइम लग सकता है, ठीक है जी हाँ। तो चलिए मैं ही आपको बता देता हूँ कि इसको करेंगे कैसे। बहुत सारे बच्चों के तो आंसर भी आ चुके होंगे। मैंने आप लोगों को एक चीज करवाई थी, क्या करवाई थी, first number into second number into second number, ये ट्रिक बोल लो, फॉर्मूला बोल लो फ्रेंड्स, कुछ भी बोल लो आप, ठीक है, ये यही होता है, ठीक है। फर्स्ट नंबर सेकंड नंबर, एक minute, first number second number is equals to LCM into HCF, है ना दोस्तों, ठीक है। हाँ, तो अब पहला नंबर क्या है, सो चौदह इंटू दूसरा नंबर क्या है, सोलह। हंसोगे फ्रेंड्स, बोलोगे कि दो दो सेकंड के क्वेश्चन है ये और हम लोग छोड़ के आ जाया करते थे। अब आपसे क्या पूछा था, आपसे यही तो पूछा था कि एलसीएम और HCF का गुणनफल क्या होगा, यानी LCM इंटू HCF क्या आएगा। तो कुछ नहीं करना था आपको, इन दोनों को इंटू कर देना था, तो आपका आंसर आ जाता 224, यानी कि ऑप्शन नंबर सी आपका आंसर हो जाता। इसके अलावा कुछ भी नहीं करना था, ठीक है दोस्तों। हाँ, सी नंबर आपका ऑप्शन 224, ठीक है, बिल्कुल सही है। बस इसके अलावा कुछ नहीं, आपको ये वाली चीज याद रखनी पड़ेगी कि one into two is equals to LCM into HCF, ठीक है। हाँ बिल्कुल। चलिए अब अगला क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। चलिए बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, एक बार सोच के बताइए, सोच के बताइए, थोड़ा अपना दिमाग लगाइए कि HCF और LCM का तो चैप्टर है, अब इसमें HCF और LCM के क्वेश्चन आएंगे। मैंने आप लोगों से बोले थे ना क्वेश्चन जैसे आते हैं वैसा का वैसे ही लेके आऊंगा, तो वही है ये फ्रेंड्स। चलिए आप खुद सोच के एक बार बताइए, फिर मैं करवाऊंगा। दस सेकंड देता हूं, दस सेकंड में फटाफट बता दीजिए। अपने आप पर कॉन्फिडेंस होना बहुत अच्छी बात है दोस्तों, लेकिन ओवर कॉन्फिडेंस होना ये गलत है, है ना। बहुत सारे बच्चे सोचते हैं कि HCF और LCM के क्वेश्चन आते ही क्या होंगे, वो जो बच्चे जैसे अपन सेकंड क्लास में करते हैं वही तो आते हैं। नहीं दोस्तों, हमें उसे जल्दी से जल्दी शॉर्ट तरीके से करना होता है। अब देखो यहाँ पर आप क्या करोगे, आप मेरे को खुद बताओ कि यहाँ पर आप क्या करोगे, ठीक है। अब आपको क्या करना है, अब आपको ये करना है, क्वेश्चन दिया हुआ है एक डब्बे में जब पांच या छह दर्जन संतरे रखे जाते हैं तब तीन दर्जन शेष बचते हैं, और जब आठ या नौ दर्जन संतरे रखे जाते हैं तब भी तीन शेष ही बचते हैं। यानी कि कुछ भी डाल दो, कितने भी किलो डाल दो, यहाँ दर्जन की बात की जा रही है तो यहाँ कितने भी दर्जन डाल दो चीजें आप उसमें संतरे, वो शेष आखिरी में तीन दर्जन आपके हाथ में बची जाते हैं डब्बे में, ठीक है। अब डब्बे में जितना भी डालो शेष तीन दर्जन बच रहे हैं। आपको कुछ नहीं करना है, जितनी भी संख्या दी हुई है ना शेष बचने के अलावा कौन कौन सी दी हुई है, पांच और छह और आठ और नौ, है ना। तो आपको पांच, पांच कॉमा छः कॉमा आठ कॉमा नौ का क्या करना है, का क्या करना है दोस्तों बताइए। आपको सबसे पहले इनका LCM निकाल लेना है। LCM निकालते बताया है, छोटे बच्चों जैसा बार बार नहीं बताऊंगा, ठीक है ना। LCM निकालना है तो इनका आप अगर LCM निकालोगे तो क्या आ जाएगा, पांच छह आठ नौ का LCM हो जाता है तीन सौ साठ, तीन सौ साठ, है ना।
तीन सौ साठ। अब क्वेश्चन में क्या पूछा गया है कि संतरे कितने रखे, कितने थे, ठीक है ना, कुल संख्या कितनी थी। तो 360 दर्जन तो आपने यहीं पे निकाल लिए कि भैया 360 दर्जन तो टोकरी में थे, है ना, बात समझ में आ रही है। 360 तो आपकी टोकरी में ही रखे हुए थे, तो फिर जो तीन जो बचे हैं उनको नहीं गिनेंगे क्या, उनको नहीं गिनेंगे क्या? तो 360 तो ये हो गया एलसीएम जो आपका निकला, और बाकी तीन जो बचे थे वो, तो आपका आंसर हो जाएगा तीन सौ तिरसठ, यानी 363 आपका आंसर हो जाएगा। इसके अलावा कुछ नहीं करना होता है। क्वेश्चन देख के बच्चे घबरा जाते हैं कि बाप रे अब क्या करें, कुछ भी नहीं करना है, बाप रे बाप रे तो करा ही मत करो, हर बात में बाप को बीच में मत लाया करो, है ना, बाप रे करने की जरूरत नहीं है। सीधे सीधे पांच और छह जो दिया हुआ है और आठ और नौ दिए हुए हैं उनका एलसीएम निकाला, और जो शेष बच रहा है, अब आपको एक एग्जाम्पल देता हूं। भैया आपके पास सौ रुपए थे, ठीक है, डब्बे में नाइन्टी सेवन रुपीज ही आ सकते थे, तो बचे हुए संख्या है ना, आपसे टोटल पूछा जाएगा कि आपके पास कितने रुपए थे। 97 तो आपने बक्से में दान दे दिए और आपके पास तीन रुपए बचे, तो टोटल सौ गए ना, तो वही तो क्वेश्चन है ये, बस घुमा के दे दिया, उसमें एलसीएम निकालना था। ठीक है दोस्तों, बिल्कुल। अगला क्वेश्चन देखते हैं। हाँ, तो इसके हिसाब से आपका आंसर ऑप्शन में क्या हो जाएगा, 363। ठीक है, हाँ, अब अगला देखते हैं। अगला सवाल आप कोशिश करो एक बार करने की, फिर मैं समझाता हूँ। बड़ा ही आसान सा क्वेश्चन है ये तो, छोटा सा क्वेश्चन है, सेम टू सेम वैसे ही। बताइए क्या होगा। एक पंद्रह मीटर सत्रह सेंटीमीटर, ये पंद्रह मीटर सत्रह सेंटीमीटर एक ही संख्या है, है ना, ऐसा बोलते हैं ना अपन, एक रुपए पचास पैसे, है ना, एक रुपए पचास पैसे, तो ये साथ में पंद्रह मीटर सत्रह सेंटीमीटर, है ना, पंद्रह मीटर सत्रह सेंटीमीटर और नौ मीटर दो सेंटीमीटर चौड़े कमरे में फर्श पर वर्गाकार टाइल्स, यानी वर्गाकार मतलब क्या होती है, स्क्वायर, क्या होती है दोस्तों, स्क्वायर, है ना। तो बताइए दोस्तों टाइल्स कम से कम कितनी लगेंगी, आप बता दो कितनी टाइल्स लगेंगी। एक वर्गाकार टाइल्स बतानी है आपको और कमरे की चौड़ाई और लंबाई दी हुई है, चलिए बता दीजिए क्या होगा। कोशिश कीजिए, कोशिश कीजिए, नहीं तो मैं तो समझाऊंगा ही सही फ्रेंड्स। और सोच लो ये फ्रेंड्स क्वेश्चन ये एचसीएफ एलसीएम का है, सब समझते हैं कि वर्गाकार आ गया, लंबाई चौड़ाई आ गई, तो ये रेक्टेंगल और ये अपने ज्योमेट्री का क्वेश्चन हो गया, ज्योमेट्री मेंसुरेशन के क्वेश्चन नहीं है ये, ये क्वेश्चन एचसीएफ एलसीएम का है। ठीक है, देखें कैसे करना है। अब आधे बच्चों को तो समझ में नहीं आएगा। एक मीटर में कितने सेंटीमीटर होते हैं, पंद्रह सौ सेंटीमीटर होते हैं। कितने सेंटीमीटर होते हैं एक मीटर में, सौ सेंटीमीटर होते हैं। तो जब आप इसको मीटर से सेंटीमीटर में चेंज करोगे तो ये कितना हो जाएगा, पंद्रह सौ सत्रह सेंटीमीटर हो जाएगा, पंद्रह सौ सत्रह सेंटीमीटर हो जाएगा। ठीक है, ये हो गया पंद्रह सौ सत्रह सेंटीमीटर। ये है आपकी लंबाई, और चौड़ाई कितनी है आपकी, नौ सौ दो।
है ना, 902। अब किसी को कंफ्यूजन हो तो मैं समझा देता हूं। 15 मीटर को अगर अपन सेंटीमीटर में करेंगे तो 100 से इंटू करेंगे ना, मैं आपको समझा रहा हूं, ध्यान से देख लेना। तो ये हो गया 1500, और सेंटीमीटर कितनी थी 1700, तो इन दोनों को प्लस करेंगे तो सत्रह, पंद्रह सौ सत्रह सेंटीमीटर हो जाएगा, ठीक है। इसमें तो कंफ्यूजन अब बच्चों को नहीं होना चाहिए। वैसे ही समझा देता हूं कि 902 कैसे हो गया। ये 900 आपका सेंटीमीटर हो गया मीटर से, 9 मीटर दिया होता, सेंटीमीटर में चेंज करेंगे तो 100 से इंटू कर देंगे, और बाकी भी आखिरी में क्या था 2 मीटर, 2 सेंटीमीटर है ना, तो इसको प्लस करेंगे तो 902 हो जाएगा, ठीक है। बात समझ में आ गई होगी अभी तक आप लोगों को, ठीक है। अब आपसे बोला था कि भैया कमरे की चौड़ाई निकालनी पड़ेगी ना सबसे पहले, है ना। तो ये हो गया आपका लेंथ इनटू ब्रेड्थ। रेक्टेंगल का फॉर्मूला क्या होता है, लेंथ इनटू ब्रेड्थ, है ना। भैया लंबाई बड़ी है, चौड़ाई छोटी है, तो इसका मतलब सीधी सी बात है इधर रेक्टेंगल का फॉर्मूला लगेगा, है ना। तो लेंथ इनटू ब्रेड्थ इतना लिख दिया आपने। इसके बाद आपको क्या करना है, ठीक है, हाँ, अब आपको इसको है ना क्या करना है बताइए, क्या करोगे आप, थोड़ा सोच के बताइए, सोच के बता दो फ्रेंड्स। वर्गाकार टाइल्स निकालना है तो आप क्या करोगे, है ना। अब आपको सबसे पहले ये करना है कि इनका HCF निकालना पड़ेगा। HCF निकालना बताया बार बार बच्चों जैसे नहीं बताऊंगा मैं कि HCF क्या होगा। इन दोनों का अगर आप HCF निकालोगे तो आएगा 41। क्या आ जाएगा दोस्तों, 41 आएगा, ठीक है, हाँ बिल्कुल 41 आएगा इन दोनों का HCF, ठीक है। अब आपके सामने आ गया 41। अब एक बात बताओ, ये आया है, क्या आया है दोस्तों, 41 HCF, मतलब क्या, मतलब टाइल्स का क्षेत्रफल आ गया आपके सामने। और टाइल्स वर्गाकार है, कैसी है वर्गाकार, मतलब स्क्वायर, यानी स्क्वायर का फॉर्मूला क्या होता है, एक साइड आ गई ना आपके पास 41, ए स्क्वायर, ए स्क्वायर मतलब 41 का स्क्वायर, 41 का स्क्वायर क्या होता है 1681, यही होता है ना दोस्तों, 1681, 41 का स्क्वायर। तो आपको और कुछ भी नहीं करना था। अब मैं आपको बताता हूं कि इसके आगे आपको क्या करना है, ठीक है। 1681 आ गया ना, 1681 आ गया, तो ये 1681 जो आपका आया है आपको इसके नीचे लिख देना है 1681 और इसको क्रॉस कर देना है, इसको कैंसिल कर देना है, तो आपका जो आंसर आएगा वो आएगा 814। बस इतना ही करना था आप लोगों को और आपका आंसर आ जाता 814, मतलब ऑप्शन नंबर ए। ठीक है दोस्तों, इसके अलावा कुछ नहीं करना है फ्रेंड्स। हमेशा कॉपी में अच्छे से लिख के करना, आपको चीजें सारी समझ में आएंगी। जैसा मैं बोलता जा रहा हूं स्टेप बाय स्टेप आप करते जाओ तो ऐसा कोई क्वेश्चन नहीं होगा एग्जाम में जो आप छोड़ के आओगे, ठीक है। हाँ, हमने बेसिक से सारे चैप्टर करवाए फ्रेंड, एक बार चैनल पे जाके आप देखोगे ना प्लेलिस्ट तो आपको सारी चीजें समझ में आ जाएंगी, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए आगे देखते हैं, अगला सवाल देखते हैं।
अगला सवाल है आपके सामने, वह छोटे से छोटा माप ज्ञात कीजिए जो तीन मीटर पचास सेंटीमीटर, चार मीटर अस्सी सेंटीमीटर और पांच मीटर साठ सेंटीमीटर द्वारा पूर्णतः विभाजित हो सके, ठीक है। और हाँ फ्रेंड्स, बहुत सारे बच्चे बोलेंगे कि सर इंग्लिश में क्वेश्चन नहीं है, हिंदी में क्वेश्चन है। तो फ्रेंड्स आपकी भाषा क्या है? हिंदी, है ना। दिन भर क्या बकते रहते हो अपन? हिंदी, है ना। तो अपन हिंदी को थोड़ा ढंग से पढ़ा जाए ना तो कोई भी क्वेश्चन में दिक्कत नहीं जाएगी, ठीक है। हाँ, अंग्रेजों को मार मार के भगाया था अपन ने, ठीक है। क्यों भगाया था? क्यों भगाया था? ताकि हम लोग हमारे हिसाब से जिंदगी जी सकें, हम हमारे ऊपर आत्मनिर्भर बन सकें। तो हम हिंदी बोलते हैं, लिखते हैं, पढ़ते हैं, तो क्या समझ में नहीं आती है क्या, है ना। तो आप लोग कोशिश करो कि इंग्लिश टू हिंदी करने की कोशिश करो, हिंदी टू इंग्लिश करने की कोशिश क्या करो। अब है क्या, छोटा से छोटा मतलब स्मॉल, है ना, स्मॉल और इस सेंटीमीटर में आपको दिया हुआ मीटर आपको पता है क्या होता है। पूर्णतः मतलब पूरी तरीके से, विभाजित मतलब होता है डिवाइड हो सके, है ना, विभाजित मतलब डिवाइड हो सके। तो अब आपको करना क्या है, आता सब है आपको, कोशिश नहीं करना चाहते आप बस, ठीक है। चलिए अब इस क्वेश्चन को देखते हैं हम लोग कि ये क्वेश्चन होगा कैसे। अब आपसे बोला था वह छोटी से छोटी संख्या ज्ञात करनी है, ठीक है। अब आपको क्या करना था जरा ध्यान से देखिए, ध्यान से देखना, आप लोग हंसोगे कि ये क्वेश्चन कैसे करना था, ठीक है। हाँ, अब 350 सेंटीमीटर है और आप ध्यान से देखो तो सारे ऑप्शन मीटर में हैं, सारे ऑप्शन जो हैं वो मीटर में हैं, है ना। तो अपन क्या करो, सबसे पहले इनको सबको सेंटीमीटर में पूरा कन्वर्ट कर लो, सेंटीमीटर में कन्वर्ट करो। सेंटीमीटर में कन्वर्ट करोगे तो क्या हो जाएगा, तीन सौ, तीन सौ पचास सेंटीमीटर। दूसरा क्या हो जाएगा, 480 सेंटीमीटर। मैंने अभी करवाया है सेंटीमीटर इसके पहले वाले क्वेश्चन में कि कैसे करेंगे ना, 100 से इंटू कर देते हैं पहले वाले को और दूसरे वाले को जोड़ देते हैं उसमें, और ये हो जाएगा 560, है ना। अब आपको कुछ नहीं करना है, इनका एलसीएम निकाल लो। क्या निकाल लो आप, इनका एलसीएम। एलसीएम निकालना सिखाया है। जब आप इनका एलसीएम निकाल लोगे, आप कोशिश करना निकाल लेना, ठीक है। जब आप एलसीएम निकालोगे तो आपका एलसीएम आएगा one six eight zero zero, one six eight zero zero. ये फ्रेंड्स काय में आया है, ये सेंटीमीटर में आया है। और जब सेंटीमीटर से मीटर में चेंज करते हैं तो 100 से डिवाइड करते हैं तो ये दो जीरो कट जाएंगे, आपका बचेगा 168, 168 आपका आंसर हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर बी आपका आंसर हो जाएगा 168। ठीक है दोस्तों, इसके अलावा कुछ भी नहीं करना था, ठीक है। उम्मीद करता हूं आपको सारी चीजें इजी तरीके से समझ में आ रही होंगी, और कॉपी में अगर आप लिख के करेंगे तो ज्यादा बेहतर होगा, है ना, क्योंकि मैथ्स है, आप ये सोचे कि हम तो बस दिमाग लगा के आंखों में पढ़ लेंगे, रोबोट है हम लोग, कि हम जो देख रहे हैं वो हमारी मेमोरी में स्टोर हो जाए, तो इतनी जल्दी नहीं हो पाएगा, प्रैक्टिस करनी पड़ती है मैथ्स से ही। अगला सवाल आपके सामने ये रहा दोस्तों, कोशिश कीजिए करने की।
305 में से कौन सी सबसे छोटी संख्या घटाई जाए? जी हाँ दोस्तों, सबसे छोटी संख्या घटाई जाए ताकि वह चार, पांच, दस और पंद्रह से विभाजित करने के बाद दो शेष बचे। अब फ्रेंड्स अपने को पता है अपन चैप्टर HCF LCM का कर रहे हैं, तो आपको पता है क्या करना है, मेरे को बताने की जरूरत है क्या? और है तो फिर अब मैं बता दूंगा आपको, लेकिन पहले आप कोशिश करो, पहले कोशिश करो, क्योंकि जो कोशिश करता है वही सफल होता है। बिना कोशिश करने वाले तो घर में ही बैठे रहते हैं। बताइए दोस्तों आंसर क्या होगा? देखिए दोस्तों बिल्कुल अभी तक तो बहुत सारे बच्चों ने कर भी लिया होगा और बहुत सारे बच्चों का आ भी रहा होगा, जिनको नहीं आ रहा वो देख लो। आपको क्या करना है, यहां पर आपसे पूछा गया था कि आपको ये सी संख्या बतानी है कि 305 में से माइनस कर दें तो वो संख्या डिवाइड करने पर इन सभी से, इन सभी से डिवाइड करने पर आखिरी में हमेशा दो ही बचे, रिमाइंडर है ना, शेष मतलब रिमाइंडर, ठीक है। हाँ, अब क्या करेंगे, करना कुछ नहीं है, चार पाँच दस, चार पाँच दस है ना, चार पाँच दस और पंद्रह का क्या कर लो, पंद्रह का, अरे एक मिनट, और पंद्रह का आप क्या कर लो, एलसीएम निकाल लो। क्या कर लो दोस्तों, एलसीएम निकाल लो। जब आप इसका एलसीएम निकालोगे तो आएगा साठ, ठीक है, साठ आएगा, ठीक है। अब एक बात बताओ, आप 305 को साठ से डिवाइड करोगे, ठीक है, 305 को आप 60 से डिवाइड करोगे तो कितना बचेगा, आखिरी में रिमाइंडर कितना बचेगा, पांच बचेगा, है ना। सिक्स फाइव ज़ा थर्टी होता है ना, तो तीन सौ हो जाएगा, सिक्सटी फाइव ज़ा थ्री हंड्रेड, तो आखिरी में क्या बचेगा, पांच बचेगा। अब यहाँ पे पांच बच रहा है, यहाँ पे दो बच रहा है, है ना, तो दो बच रहा है मतलब हमको तो माइनस कर देना है, तो पांच में से दो गए तो कितना बचा, तीन बचा। आपका ऑप्शन नंबर डी आंसर हो गया। इसके अलावा कुछ भी नहीं करना होता दोस्तों, कुछ भी नहीं करना होता है। इतने मतलब घुमावदार क्वेश्चन का आंसर सामने ही होता है, सिर्फ हम घूम जाते हैं जैसे वो घुमाता है, ठीक है। हाँ, हमको घूमना नहीं है, बहुत घूम लिया हम लोग, है ना, ज्यादा घूमेंगे ना तो घूम ही जाएंगे, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, फटा हुआ जोक मार दिया मैंने आप लोगों के सामने, ठीक है। चलिए अगला सवाल देखते हैं। चलिए बताइए दोस्तों, पांच घंटियां, ये क्वेश्चन क्वेश्चन एग्जाम में आता है, एसएससी में तो बहुत बार पूछा जा चुका है, कोई से भी स्टेट गवर्नमेंट एग्जाम हो उसमें क्वेश्चन आता ही है घंटियां वाला। पांच घंटियां क्रमशः छह, आठ, बारह, अट्ठारह, पैंतालीस सेकंड्स के अंतराल में बजती हैं। मतलब एक घंटी छह सेकंड में बचेगी, फिर अगली घंटी आठ सेकंड में, फिर अगली घंटी बारह सेकंड में बजती है, है ना। कितनी घंटियां हैं भैया, पांच घंटियां हैं, ठीक है। हाँ, यदि वे प्रातः नौ बजे यानी सुबह नौ बजे एक साथ बजना आरंभ करें तो वह पुनः वे कितनी देर बाद, आपसे ये नहीं पूछा है कि कितने बजे, आपसे पूछा है कितनी देर बाद। तो बस आपको अब क्या करना है आप बताइए, दस सेकंड का समय देता हूं, सोचो क्या करना होगा, है ना। हम LCM और HCF का चैप्टर पढ़ रहे हैं दोस्तों, है ना। अब आप बताइए कि आप क्या करोगे इसमें, एवरेज का क्वेश्चन लगा दोगे क्या, है रेशियो प्रोपोर्शन का लगाओगे, बोट एंड स्ट्रीम का लगाओगे? नहीं ना, HCF LCM निकालोगे ना तो आपके सामने भी दिए हुए हैं कि काय का निकालना है आपको। जी हाँ दोस्तों, बताइए क्या होगा। चलिए मैं करवा भी देता हूं, नहीं तो आप पागल हो जाओगे। और एक चीज का ध्यान रखना दोस्तों, ये सेकंड में दिया हुआ है और देखो ध्यान से, ऑप्शन में सब मिनट में है, है ना, ऑप्शन सब मिनट में है। तो चलिए दोस्तों मैं आप लोगों को बताता हूँ कैसे करना है। छः, अठारह, बारह और चौ, कितना दिया हुआ है आपको फ्रेंड्स, एक मिनट, छः, बारह, अट्ठारह, पैंतालीस, है ना, बारह, अट्ठारह और पैंतालीस, है ना। आपको इसका क्या निकालना था, आपको इसका LCM निकालना है। जब आप इसका LCM निकालेंगे तो आपका LCM आ जाएगा तीन सौ साठ। कितना आ जाएगा दोस्तों, तीन सौ साठ आपका LCM आएगा। अब ये सेकंड में आया है तो जब सेकंड से मिनट में जाते हैं तो क्या करते हैं, साठ से डिवाइड कर देते हैं। ये तो पता है ना, तीसरी क्लास में पढ़ाया था, चौथी क्लास में, कि सेकंड से मिनट में जाना हो तो साठ से डिवाइड करते हैं तो आपका बचेगा छः मिनट। छः मिनट वाला कौन सा ऑप्शन है, ऑप्शन है ये, बस इसके अलावा कुछ भी नहीं करना है आपको। छः मिनट बाद बजेगी। आपसे पूछा था कितनी देर बाद, कितनी देर बाद पूछा है तो छह मिनट बाद, यानी छह मिनट। आपसे पूछा जाता कि अब अगली बार कितने बजे बजेगी, तो आपका आंसर होता है ये नौ में, नौ बजे में आप छह मिनट प्लस करते हो तो नौ बज के छह मिनट पे ये सभी घंटियां एक साथ बजेंगी, ठीक है। दो क्वेश्चन पूछे जाते हैं, आपसे पूछा था कितनी देर बाद, तो छह मिनट बाद। आपसे पूछा जाता है कि कितने बजे बजेगी, तो आपको नौ मिनट में प्लस करना है तो नौ मिनट, नौ बज के छह मिनट, ठीक है। समझ में आ गया होगा तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आप लोगों को क्वेश्चन समझ में आ रहे होंगे कि कैसे होंगे, ठीक है। अब अगला सवाल, बिना रुके एक के बाद एक क्वेश्चन कर रहे हैं फ्रेंड्स। अगर जिसको लग रहा है जल्दी कर रहे हैं तो पॉज करके आप क्वेश्चन को धीरे धीरे लिख सकते हो, ठीक है। क्योंकि मैथ्स और रीजनिंग अगर हम लोग स्लो करने बैठे हैं ना तो हम लोग दूसरे सब्जेक्ट्स कब पढ़ेंगे भगवान ही जाने, ठीक है। क्योंकि सबसे ज्यादा मैथ्स और रीजनिंग में आप लोगों को टाइम लगता है सॉल्व करने में, ठीक है। बाकी तो थ्योरेटिकल रहते हैं तो जल्दी सॉल्व भी हो जाते हैं। चलिए बताइए दोस्तों, दो पानी की टंकी में क्रमशः 360 और 480 लीटर पानी, ये तो आप लोगों ने सभी ने जिसने भी एग्जाम दिए क्वेश्चंस आपके सामने हर एग्जाम में मिले हैं। ऐसी सबसे बड़ी टंकी की क्षमता ज्ञात कीजिए जिसमें इन दोनों टंकियों का पानी आ सके, आ सके हैं यहाँ पे फ्रेंड्स, है ना, आ सके, ठीक है, हाँ आ सके, ठीक है, जी हाँ। तो दोस्तों आप एक बात बताइए, सबसे पहले तो इस क्वेश्चन को देख के आधे बच्चे सोचेंगे कि भैया ये तो वो, वो पाइप एंड क्रिस्टन का क्वेश्चन है कि भैया जिसमें टंकियों के बारे में पूछा जाता है कि इतने टंकी पानी भर गई तो वो उतना नहीं, ये HCF LCM का क्वेश्चन है दोस्तों। मैं यही समझाना चाह रहा हूं आप लोगों को कि आप ये सोचकर छोड़ देते हैं कि दूसरे टॉपिक का क्वेश्चन है जिसको आपने नहीं पढ़ा, नहीं, ये HCF LCM का क्वेश्चन है। अब तो आप समझ चुके होंगे कि आपको क्या करना है, मेरे को बताना पड़ेगा। चलो तो फिर मैं बता भी देता हूं आप लोगों को, जिसने अभी तक सॉल्व कर लिया उसके लिए ठीक है।
आपको इसमें ये करना है, हर उसमें एलसीएम नहीं निकालना, इस चीज का ध्यान रखना। आपसे पूछा था कि सबसे बड़ी टंकी कौन सी होगी, तो सबसे बड़ी बात आपको एक ही चीज का ध्यान रखना है कि जब आपसे बड़ा पूछा जाता है तो आपको एलसीएम निकालना नहीं है, आपको HCF निकालना पड़ेगा। HCF क्या होता है, ऐसी संख्या जब तक डिवाइड करते रहना इन दोनों को जो टेबल में आती जाए दोनों के, ठीक है ना, हाँ दोनों के टेबल में आती जाए, तो ऐसा करते करते आप जब निकालोगे, है ना, मैंने HCF निकालना सिखाया है फ्रेंड्स, मैं उम्मीद करता हूं आप लोग पहले की क्लास जरूर देख लेंगे, नहीं तो आप लोग कंफ्यूज हो जाओगे कि कैसे करेंगे, ठीक है ना, बहुत आसान है ये। जब आप इसका HCF निकालोगे तो HCF आएगा 120, है ना, 120 आपका क्या आ जाएगा HCF, और यही आपका आंसर है, यही आपका आंसर है। 120 लीटर की टंकी चाहिए है जिसमें इन दोनों का पानी बराबर आ सके, ठीक है, हाँ बिल्कुल, इन दोनों का जो बराबर पानी निकालें तो 120 लीटर की टंकी का चाहिए आपके पास, ठीक है। उम्मीद करता हूं आपको समझ में आया होगा कि इतना सड़ा सा क्वेश्चन है और उसको अब हम अगली बार छोड़ के नहीं आएंगे। अगला सवाल, बिना समय गंवाए दोस्तों, बिल्कुल समय नहीं गंवाना है, समय गंवाने बैठे तो हो गया काम। अब आपके सामने अगला क्वेश्चन दे रहा हूं दोस्तों, ये रहा, देखो अब इंग्लिश में भी लेके आ गया आप लोगों के लिए जिनको दिक्कत जा रही थी। What is the largest sum of money which is contained in 6.50 rupees and 7.75 rupees exactly? मतलब ऐसी कौन सी संख्या होगी जो छह रुप-, साढ़े छह रुपए और पौने आठ रुपए में बराबर आ सके। तो जब बराबर हमेशा पूछा जाता है तो हमेशा आप क्या पूछो, जैसे कि अभी अपन ने टंकी का क्वेश्चन करा, टंकी के क्वेश्चन में बराबर पूछा था कि इन दोनों में से कितना बराबर निकाल लें, बराबर कितना निकाला जा सकता है। तो आप हमेशा क्या करो, ऐसे बड़ी से बड़ी संख्या पूछिए आपसे, तो हमेशा आप क्या करो, अब इनको तो सबसे पहले आप ये कर लो कि पैसे में निकाल लो, है ना, 650 और 775 कर लो, तो ये पैसे में आ गए रुपए से, है ना, ये रुपीस में दिए हुए थे, रुपीस में निकालना है तो क्या करना पड़ता है, पैसे में निकालने के लिए इंटू हंड्रेड करना पड़ता है, तो कर लो, आ जाएगा आपके सामने। इन दोनों का क्या निकालना है आप लोगों को, H C F, H C F निकालोगे तो आपके सामने आ जाएगा 25, यानी 25 पैसे आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। इस चीज का ध्यान रखना, 25 रुपए क्यों नहीं हो सकता, क्योंकि यहाँ तो साढ़े छह और साढ़े सात तो रुपए ही दे रहे हैं, सॉरी पौने आठ रुपए दे रहे हैं, पौने आठ रुपए से ज्यादा कोई वैल्यू नहीं हो सकती, तो 25 रुपए तो आपका आंसर होगा ही नहीं ना, तो ये पैसे में आएगा, ठीक है, 25 पैसे आपका आंसर हो जाएगा। इसके अलावा आपको और कुछ भी नहीं करना होता दोस्तों, इस चीज का ध्यान रखना, ठीक है। हाँ, उम्मीद करता हूं आप लोग मेरी पहले वाली क्लास HCF और LCM की जरूर देखेंगे, क्योंकि मैंने इन सभी क्वेश्चंस में आप लोगों ने देखा कि छोटी-छोटी चीजें जैसे कि HCF LCM जब मैंने सिखा रखी है तो बार-बार आप लोगों का टाइम बर्बाद क्यों करूं, ठीक है। हाँ, और फ्रेंड्स बहुत अच्छा लगा कि आपने आखिरी तक वीडियो को देखा, thank you friends. और अगर वीडियो पसंद आया हो दोस्तों तो जरूर वीडियो को लाइक कीजिए, आगे अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, और कमेंट्स बॉक्स में आप कमेंट करके जरूर बताइए कि वीडियो कैसा लगा, कंटेंट कैसा लगा, क्वेश्चंस कैसे लगे।
और आप ये भी बता सकते हैं कि अगर आपको किसी टॉपिक पे वीडियो बनवाना है, आप चाहते हैं कि हम आपके लिए बनाएं, तो फ्रेंड्स कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए, हम जल्द से जल्द आप लोगों के लिए वो वीडियो जरूर बनाएंगे। और जितने भी नए बच्चे हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फ्रेंड्स चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि हम वैकेंसी की डिटेलिंग भी देते हैं दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, सभी वैकेंसीज की डिटेलिंग भी देते हैं हम लोग। तो आप लोगों के पास सीधे आपके मोबाइल पे आएगी जब आप चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे और बेल आइकन पे प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर देंगे। ठीक है दोस्तों, thank you friends आखिरी तक वीडियो को देखने के लिए। जय श्री महाकाल, मिलते हैं अगली क्लास में। Thank you friends.